अस्सलामुअलैकुम, hello friends, welcome to my Jahan Ara's kitchen. मैं हूं जहाँ आरा, उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से ज़रूर होंगे। आज मैं आप सभी के साथ बहुत ही मज़ेदार पाया की रेसिपी लेकर आई हूँ। बिल्कुल ऑथेंटिक रेसिपी है, मैं जिस तरह से घर पर बनाती हूँ बिल्कुल वही रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। हंड्रेड परसेंट परफेक्ट Paya Curry बनकर तैयार होगा। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में बनाना चाहते हैं तो इस रेसिपी को बिना झिझक फॉलो करके देखिए और देखिए आपका पाया का रेसिपी कितना मज़ेदार का बनकर तैयार होगा। बीस से पच्चीस लोग आराम से इसे खा सकते हैं और ख़ासकर सर्दियों के मौसम में पाया खाना हर किसी को बहुत ही पसंद आता है। आप इसे चाहें तो रोटी पराठे के साथ खा सकते हैं या फिर आप इसे पूरी के साथ भी खा सकते हैं। बहुत ही मज़ेदार का लगता है खाने में। तो फ्रेंड्स, अगर आज की Paya Curry की रेसिपी आप लोगों को पसंद आती है, आप लोगों के लिए हेल्पफुल लगती है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करते हुए जाइए। तो यहाँ पर मैंने तकरीबन ले लिया है दो किलो पाया। आप यहाँ पर चाहें तो रेड मीट का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आप मटन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं यहाँ पर थोड़ा सा बम का गोश्त भी ली हूँ, जिससे हमारा Paya Curry बहुत ही मज़ेदार का लगेगा। पाया को मैंने अच्छी तरह से पानी से साफ़ कर लिया है। इसे साफ़ करने का तरीका अगर आप देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं शेयर कर दूँगी। तो यहाँ पर मैंने बड़ा सा कुकर लिया है जिस पर मैंने दो किलो पाया ऐड कर दिया है। अब मैं यहाँ पर कुछ खड़े मसाले और पाउडर मसाले डालूँगी। दो चम्मच हमें नमक लेना है, एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, दो तेज़पत्ता, आठ से दस हमें छोटी इलायची लेना है, एक चम्मच काली मिर्च, आधी चम्मच लौंग और आधी इंच का हमें लेना है दालचीनी का टुकड़ा। सभी को मैं यहाँ पर डाल दूँगी। आप चाहें तो यहाँ पर साबुत अदरक का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ नहीं डालूँगी। अब मैं यहाँ पर दो लीटर पानी ऐड कर देती हूँ, क्योंकि पाया गलने में टाइम लगता है तो हमें यहाँ पर अच्छी तरह से पानी ऐड करना है। दो लीटर मैंने यहाँ पर फुल पानी ऐड कर दिया है। एक बार मैं अच्छी तरह से मिला लूँगी। अब मैं कुकर का लीड लगा देती हूँ। तीन से चार व्हीसल हम हाई फ्लेम पर लगाएंगे। उसके बाद हमें फ्लेम लो कर लेना है एक घंटे के लिए। एक घंटे के बाद मैंने स्टोव को ऑफ कर लिया था। अब जो है प्रेशर खुद ब खुद रिलीज़ हो चुका है। यहाँ पर देखिए पाया अच्छी तरह से गल चुका है, हड्डी को गोश्त बिल्कुल छोड़ दिया है। इस तरह से आपको पाया गलाना है, तभी आपका जो है Paya Curry बहुत ही मज़ेदार का लगेगा खाने में, क्योंकि रोगन जो होता है ना नली के अंदर वो निकल जाएगा, जिससे क्या ना Paya Curry सच में बहुत ही मज़ेदार का लगेगा। अगर आप इस तरह से नहीं गलाएंगे तो Paya Curry उतना मज़ेदार का नहीं लगेगा। एक घंटे के लिए मैंने इसे लो फ्लेम पर रखा हुआ था। अब मैं यहाँ पर उसका मसाला तैयार करूँगी। बड़ा सा बर्तन ले लिया है। अब मैं यहाँ पर दो सौ एम एल Refined oil डाल देती हूँ। जब तेल अच्छी तरह से गर्म हो जाएगा, हमें यहाँ पर ढाई सौ ग्राम प्याज को बिल्कुल बारीक काट कर डाल देना है। हाई फ्लेम पर हम प्याज को अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे, यानी गोल्डन कलर आने तक हम इसे हाई फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे। मेरी रेसिपी को फॉलो करके देखिए, बहुत ही मज़ेदार का आपका Paya Curry बनकर तैयार होगा, मेरी गारंटी है। तो यहाँ पर देखिए प्याज का कलर गोल्डन कलर आ चुका है। अब मैंने स्टोव को ऑफ कर लिया है। सभी प्याज को मैं तेल से छान कर इस तरह से निकाल दूँगी। अब हमें क्या करना है, एक ग्राइंडर जार लेना है और इस प्याज को हम डाल देंगे ग्राइंडर जार पर इस तरह से। हल्का सा जब ठंडा हो जाएगा तभी हमें यहाँ पर डाल देना है तला हुआ प्याज। इसी के साथ मैं यहाँ पर डाल देती हूँ दही। हमें लेना है सौ ग्राम के करीब। ज़्यादा खट्टा दही का इस्तेमाल नहीं कीजिएगा, बिल्कुल ताज़ा दही का इस्तेमाल कीजिएगा। अब मैं यहाँ पर एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, दो चम्मच हमें लेना है कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इसी के साथ मैं यहाँ पर दो चम्मच जीरा पाउडर डाल देती हूँ। अब मैं यहाँ पर चार चम्मच भरकर धनिया पाउडर डाल दूँगी।
इसी के साथ मैं यहाँ पर डाल देती हूँ एक चम्मच भरकर गर्म मसाला पाउडर और साथ ही हमें यहाँ पर दो चम्मच डाल देना है सौंफ का पाउडर। सौंफ के, सौंफ को आप इस तरह से जार पर डालकर पाउडर कर लें तो इससे क्या ना फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। अब मैं इसे पीस लेती हूँ, थोड़ा सा पानी डालकर इस तरह से आपको पेस्ट कर लेना है। इस पेस्ट से हमारा जो है ना पाया का करी का मसाला बहुत ही मज़ेदार का बनकर तैयार होगा और Paya Curry खाने में बहुत ही मज़ेदार का लगेगा। तो चलिए हम चलते हैं गैस स्टोव की तरफ। तेल तो है देगची पर आप देख सकते हैं गर्म भी हो चुका है, मैंने ऑन कर लिया स्टोव। अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ चार बड़ी चम्मच के करीब अदरक लहसुन का पेस्ट। इसे मैं दो मिनट के लिए पका लूँगी ताकि अदरक लहसुन का कच्चापन चला जाए। फिर हमें यहाँ पर ऐड कर देना है पेस्ट। हमने जो ग्राइंडर जार पर सभी INGREDIENTS डालकर इस तरह से पेस्ट तैयार करके रखा हुआ है उसे मैं यहाँ पर डाल दूँगी और जार में भी थोड़ा सा पानी डाल दूँगी एक गिलास के करीब और जितने भी मसाला लगा हुआ है हमें यहाँ पर डाल देना है। स्टोव के लो फ्लेम पर हम इस पेस्ट को यानी इस मसाले को तब तक पकाएंगे जब तक इसका कलर चेंज ना हो जाए और मसाले से तेल ना छोड़ने लगे, यानी इसका जो कच्चापन है जाने तक हम अच्छी तरह से स्टोव के लो फ्लेम पर ही भुनेंगे, हाई फ्लेम हमें नहीं करना है। तो यहाँ पर देखिए मैं जार में थोड़ा सा पानी डालकर यहाँ पर डाल देती हूँ और इसे हम लो फ्लेम पर तब तक पकाएंगे जब तक मसाले से तेल ना छोड़ने लगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, माशाल्लाह से मसाले का कलर देखिए पूरी तरह से चेंज हो चुका है और मसाले से किस तरह से तेल भी छोड़ने लगा है और बहुत ही अच्छी खुशबू भी आने लगी है। तो यहाँ पर जो है ना इस तरह से आपको मसाला तैयार कर लेना है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर हम पाया ऐड करेंगे जो कि हमने कुकर पर बनाकर रखा हुआ था। पहले हम पाया, सभी पाया को मैं यहाँ पर डाल दूँगी। नल्ली गोश्त जो है हम यहाँ पर छान कर डाल देंगे और उसका अखनी हम बाद में इस्तेमाल करेंगे। तो चलिए सबसे पहले मैं यहाँ पर पाया ऐड कर लेती हूँ। अब हमें क्या करना है, स्टोव के हाई फ्लेम पर दो मिनट के लिए पाए को मसाले के साथ हम पका लेंगे इस तरह से चम्मच चलाकर। बहुत ही मज़ेदार का Paya Curry बनकर तैयार होता है। एक बार मेरी रेसिपी को ज़रूर फॉलो करके देखिए। अब मैं यहाँ पर ऐड कर देती हूँ अखनी। कुकर पर जो अखनी है हम यहाँ पर डाल देंगे। सभी अखनी को मैं यहाँ पर डाल दूँगी। एक बार हम अच्छी तरह से मिला लेंगे चम्मच चलाकर इस तरह से। बहुत ही सिंपल तरीके से बहुत ही मज़ेदार का Paya Curry बनकर तैयार होता है। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ पर मैं तेज़पत्ता और दालचीनी का टुकड़ा जो हमने डाला हुआ था उसे मैं निकाल देती हूँ। इसका फ्लेवर अच्छी तरह से आ चुका है। अब मैं यहाँ पर एक स्लरी ऐड करूँगी, जिसके लिए मैंने यहाँ पर लिया है दो चम्मच गेहूं का आटा और एक कप पानी। थोड़ा थोड़ा करते हुए पानी डालेंगे और इसका हम बिल्कुल एक स्लरी तैयार कर लेंगे, जिसे हम डालने वाले हैं पाया पर। तो यहाँ पर देखिए इसका स्लरी बिल्कुल तैयार है। अब मैंने एक छलनी ले लिया है और छलनी पर हम स्लरी को इस तरह से डालेंगे और इस तरह से छान कर डाल देंगे। इसे हमें अच्छी तरह से मिला लेना है, स्टर कर लेना है, नहीं तो लम्स आ जाएगा Paya Curry पर। स्लरी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर गेहूं के आटे का इस्तेमाल किया है, आप चाहें तो मैदे का इस्तेमाल कर सकते हैं। स्लरी डालने से क्या है ना, जब हम पाया खाते हैं चिपचिपापन हाथ में लगता है, वो नहीं लगेगा। तो यहाँ पर जो है ना स्लरी डालने के बाद मैंने अच्छी तरह से मिला लिया है। अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ पाँच सौ एम एल के करीब पानी, क्योंकि हमें अब पाया को अभी और भी पकाना है। अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ दो चम्मच के करीब नमक। नमक मैंने पहले डाला हुआ था, अब मैं यहाँ पर फिर से डाल देती हूँ। आप चख कर यहाँ पर नमक का इस्तेमाल कर सकते हैं।
इसी के साथ हमें चाहिए 10 से 12 हरी मिर्च, साबुत ही लेना है, चीरा नहीं लगाना है। एक कप हरा धनिया बारीक कटा हुआ, एक कप जुलियन में कटा हुआ अदरक। तो सभी को, सभी हरी मिर्च मैं यहाँ पर डाल देती हूँ। थोड़ा सा हरा धनिया यहाँ पर डालूंगी, थोड़ा सा जुलियन में कटा हुआ अदरक ऐड कर लेती हूँ। इसे भी हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। अब हमें क्या करना है, स्टोव के लो फ्लेम पर 40 मिनट्स के लिए इसे पकने के लिए छोड़ना है। तभी आपका पाया बहुत ही मज़ेदार का बनेगा। झटपट आपको इसे बंद नहीं करना है। अभी हमें इसे छोड़ देना है पकने के लिए 40 मिनट के लिए, यानी 40 मिनट्स के लिए लो फ्लेम पर हम इसे पकने के लिए छोड़ देंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, तकरीबन 40 मिनट्स हो चुका है पाया को पकते हुए स्टोव के लो फ्लेम पर। बहुत ही मज़ेदार का पाया बनकर तैयार हुआ है और बहुत ही अच्छी खुशबू भी आने लगी है, आप देख ही सकते हैं। अब हमें स्टोव को ऑफ कर लेना है। उसके बाद मैं यहाँ पर डाल दूंगी एक चम्मच कुटी हुई काली मिर्च पाउडर। इसी के साथ हमें यहाँ पर डाल देना है एक छोटी चम्मच गर्म मसाला पाउडर और साथ ही हरा धनिया बारीक कटा हुआ, जुलियन में कटा हुआ अदरक। और हरा धनिया और साथ ही जुलियन में कटा हुआ अदरक जो है आप जिस वक्त सर्व करें उसके ऊपर भी डालकर सर्व कर सकते हैं। बहुत ही लाजवाब आपका Paya Curry बनकर तैयार होगा। इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। माशाल्लाह से 15 मिनट के बाद देखिए Paya Curry का कलर माशाल्लाह से बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही टेम्पटिंग बनकर तैयार होता है। आप देखकर अंदाज़ा लगा सकते हैं कितना मज़ेदार का बनकर तैयार हुआ होगा। इसका कलर, इसका रोगन आप देख सकते हैं ऊपर किस तरह से तैर रहा है, इसी से आप अंदाज़ा लगाइए। बहुत ही लाजवाब रेसिपी है, ज़रूर ट्राई कीजिए। इंशाल्लाह से आप लोगों को बहुत ही पसंद आने वाला है। इसे आप गर्मा गर्म नान के साथ सर्व कीजिए या फिर पूरी के साथ भी खा सकते हैं या फिर सिंपल सा चपाती के साथ भी खा सकते हैं। प्लेन चपाती जो होता है ना, बहुत ही लाजवाब लगता है इसके साथ खाने में। तो ज़रूर ट्राई कीजिए मेरी रेसिपी को फॉलो करके। इसे आप तकरीबन 20 से 25 लोगों को सर्व कर सकते हैं। ज़्यादा क्वांटिटी में यहाँ पर बनाकर आप लोगों के साथ शेयर, शेयर की हूँ। अगर आप चाहते हैं कम क्वांटिटी में बनाना तो उसकी रेसिपी भी मेरे चैनल पर अपलोड है, आप चाहें तो देख सकते हैं। Paya recipe by Jahan Ara's kitchen अगर सर्च करेंगी तो आपको रेसिपी मिल जाएगी। बहुत ही मज़ेदार की Paya Curry बनकर तैयार हुई है, मेरी गारंटी है, आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। तो फ्रेंड्स, अगर आज की Paya Curry की रेसिपी आप लोगों को पसंद आई है, आप लोगों के लिए हेल्पफुल लगती है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करते हुए जाइए। साथ में बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिए, उससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पर सबसे पहले पहुँचेगी, आप उसे सबसे पहले देख पाएंगे। तो चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखें और मुझे दुआओं में याद ज़रूर रखें। अल्लाह हाफिज़।